एक ऐसा देश जहां लोग मरे हुए आदियों से भी शादी कर सकते हैं पर यह देश कौन सा है और एक ऐसा देश भी है जहां कॉंडम का नाम वहां की लोकल लेंग्विज में सुनकर आप हैरान रह जाएंगे एक ऐसा देश जहां एक भी पब्लिक टालेट नहीं है पर क्यों और एक ऐसे जगह जहां पहले नशे में मिलने पर लोगों को फासी दे दी जाती थी और आजकल खिलाडियों और कम उम्र के लोगों को हार्ट अटेक क्यों आ रहा है और ये है चार किलो शुद्ध सोने की बनी दुनिया की सबसे महंगी शुट और दुनिया का एक ऐसा शहर जहां लोगों को खुसा नहीं आता और एक ऐसी मेला जिसमें एक डॉल्फिन के साथ शारिरिक संबंद बनाए थे यदि आप इन फैक्स के बारे में नहीं जानते तो बने रहे ये रहे से टॉक्शों के इस भी कर सकते हैं और वह भी रूप से लिए इसतरह की शादी को नैको गें ही कहते हैं आलांकि जातीों आश्यूर्ए को राश्र को राश्र पती की अनुम्त ही थे शादी में भी सभी रसमों रिवादसों को निभाए जाता हैं upwards फर्क इतना होता कि दूहे की जाहे उसकी तस्वीर होती है अमेरिका के रहने वाली मार्गेट लोवाट उन्हाजी साल की है और वो एक फॉमर नेच्रलिस्ट है कुछ सालों पहले उन्होंने एक चौका देने वाला खुला सा किया था मार्गेट ने बताया था कि उन्होंने 20 साल के उमर में एक डॉल्फिन के साथ सेक्स की असल में 1960 के दर्शक में नासा ने एक प्रॉजेक्ट की शुरुआत की थी जिसके जरीए वेग्यानिक डॉल्फिन से बात करने और संबाद स्थापित करने की कोशिश कर रहे थे इस प्रॉजेक्ट के तहए डॉल्फिन को बात करने के कला सिखा कर उनसे कम्यूनिकेशन इस्थापित करना था जिससे उनके बारे में ज्यादा जानकारे मिल सके मार्गरेट ने इस प्रोजेक्ट के प्रमुक से सिफारिश करके खुद का नाम भी लिखवा लिया और करेबियाई आइलेंड सेंट थॉमस पहुच गई मार्गरेट ने बताया कि वहाँ तीन डॉल्फिन्स थी एक नर डॉल्फिन था पीटर और दो मादा डॉल्फिन थी पैमेला और सीसी मार्गरेट ने बीबीसी को दिये अपने एक इंट्रिव्यू में बताया कि पीटर काफी शरारती था और वो उम्र के उस मोर पर था जब उसके शरीर में कई प्रकार के बदलाव हो रहे थे इस पूरे एक्सपेरिमेंट के दोरां मार्गरेट और पीटर में काफी अच्छे सम्मंद स्थापित हो गए थे पीटर को अच्छा नहीं लगता था जब मार्गरेट बाकी दोनों डॉल्फिन के साथ वक्त गुजारती थी वो पीटर को अंग्रेजी के अक्षर सिखाती थी दोनों की ये बॉन्डिंग काफी गहरी होती चली गए और मार्गरेट के नुसार पीटर को उन से प्यार हो गया हसला मैगजीन में प्यकाशित रिपोर्ट के मुताबिक पीटर मार्गरेट के पास जाकर यौन उत्तेशित हो जाता था जिस पर उन्होंने कई बार उसके साथ संबंद बनाए उनके लिए भी वो पाई बहुत एक केंती था जब दोनों संबंद बनाते थे मार्गरेट को कुछ ज्यादा अच्छा महसूस नहीं होता था उन्हें सिर्फ खुजली जैसा प्रतीत होता था कई बार उनके शेरी पर सेक्स के दोरां खरोचे भी आए कुछ दिनों बाद मार्गरेट वहां से चले गई तो पीटर ने आदम हत्या कर ली तो जिक में शामिल लोगों ने बताया कि डॉल्विन को सांस लेने के लिए नेमे टूप से सतह पराना पड़ता है लेकिन पीटर नहीं आया ऐसे में साफ हो गया कि उसने खुद जान दी था खुसा इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन होता है लेकिन फिर भी इंसान इससे बच नहीं पाता और कभी न कभी कही न कहीं खुसे में कोई न कोई गलत हरकत कर ही बैठता है लेकिन एक शहर ऐसा भी है जहां घुसा करना शान के खिलाफ समझा जाता है अगर कोई उंची आवाज में बात करें तो लोग उसे बुरा समझते हैं उससे दूरी बना लेते हैं हम जिस जगह की बात कर रहे हैं वो है मैक्सिको सिटी मैक्सिको सिटी में कोई भी सारवजनिक स्थान पर अपना आपा नहीं खोता बहसबाजी हो जाने पर उससे प्यार से हल कर लिया जाता है मैक्सिको सिटी शेहर में बच्पन से ही बच्चों को अपने जजबात पर काबू रखना और शान्त रहना सिखाया जाता है यहाँ के लोगों का मानना है कि घृसे में आप अपना सब कुछ गवा देते हैं यहाँ के लोगों में घजब का सब्ड देखने को मिलता है दोस्तो कॉंटोम के बारे में तो हम सब जानते ही है लेकिन आप में से 99% लोग कॉंडॉम से जोड़े इस फैक को नहीं जानते होंगे चिहां दोस्तों क्या आप कॉंडॉम का डैनिश वर्ड जानते हैं अगर नहीं तो आप सभी जानकर चौक जाएंगे और सोच में पढ़ जाएंगे कि कोई इसे वहां खरीता कैसे होगा आपको बता दो कि इस कॉंडॉम का डैनिश शब्द ये है जिसका अंगरेजी में मतलब होता है रबर मैन दोस्तों क्या आज से पहले आपको ये फैक्ट पता था हमें कॉमेंट्स में जरूर बताईए एस्टेक एंपायर में चौधी से सोलवी शिताब्दी के बीच एक ऐसा कानून मौजूद था जिसे सुनकर आज भी नशे बाजू का नशा उतर सकता है इस खौफना कानून के मताबिक जो लोग मेशे की हालत में पकड़े जाते थे उन्हें गंजा कर दिया जाता था दूसरी बार मेशे की हालत में पकड़े जाने पर जिर्माना लगाया जाता था इसके बाद भी पकड़े जाने पर उसकी property को डिस्ट्रॉई कर दिया जाता था और इन सब के बावजूद अगर कोई बार बार नशे की हालत में पकड़ा जाता था तो उसे फिर मौत की सजा दी दी जाती थी दोस्तो अब आपके लिए एक पहली है अब मुंबई के बांदरा में एक ट्री हाउस बनाने की योजना बना रही है ये ट्री हाउस आपको अरब सागर का इंक्रेडिबल व्यू देगा ये ट्री हाउस दो मंजिला होगा जो लोग समुदर के नजारे के साथ छुटी का अनन लेना चाहते हैं उनके लिए ट्री हाउस का ये नेक्स्ट लेवल की संतुष्टी देगा दोस्तो किसे ला किसी चीज़ से डर सबको लगता है मगर जब ये डर सामानने से ज़्यादा हो जाए तो इस पर गंभीरता से सोचने की जरुवत है दोस्तो चैरोफाबिया भी एक ऐसे ही बिमारी है जो डर और भै किसा जुड़ी होती है इसमें पीडित वेक्ति को खुश होने से या मज़ा आने से डर लगने लगता है इसमें जब डर जिरुवस से ज्यादा बढ़ जाता है तो वो मानसिक विकार का रूप ले लिता है दोस्तो टॉलेट जाना हमारी रोजमर्रा जिंदगी का एक एहम हिस्सा है और नैच्छरल स्कॉल कम आ जा ये किसी को नहीं पता इसी को धान में रखते हुए हमारे देश के सरकारी भी लोकों की सुईधा के लिए एक जगह जगह सारवजनिक शौचाले बनवाती है लेकिन आज हम आपको एक ऐसी जगह के बारे में बताने जा रही है जहां सारवजनिक शौचाले नहीं होते जी हाँ दोस्तो आपने बिलकुल सही सुना पेरु देश में सारवजिन एक शौचाले नहीं हो तो तो क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसी भी जगह है जहां अगर आपको मैथ नहीं आती तो लाट्री विजिता बनने के बाद भी आपको एक फूटी काउडी भी नहीं मिलेगी जी हां कैड़डा के लाट्री विजिताओं को अपनी जीत का दावा करने से पहले कैलक्यूलेटर का उप्योग किये बिना मैथ के क्वेशिशन को सौब करके उन्हें लाट्री में जीता एक तिरुपया नहीं मिलता सोने से बनी कई सारी चीज़े आपने देखी होगी लेकिन कि आपने सोने से बनी शर्ट देखी है यह है सोने से बनी शर्ट जो कि दुनिया के सबसे महगी शर्ट इसे शर्ट को महराष्ट के बिजनस्मेन पंकच पारख ने बनवाया है सोनी से बने इस शर्ट का कुल वजन 4.10 किलो ग्राम से है और इसके कुल कीमत है 1.30 लाख रुपे यह शर्ट फुली फ्लेक्सिबल, स्मूथ और कमफुर्टेबल है, साथ ही यह वाशेबल भी है और इसकी लाइफ टाइम गैरेंटी भी है दुनिया के सबसुमेंगी शर्ट के रूप में इसका नाम गिनीज बुक आफ और रिकॉर्ट्स में भी दर्ज हो चुका है इसे कमाल के फैक्ट पर प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए जिया दोस्तों आप टेंशन को हलके में लेने की कोशिश बिलकुल न करें जब इंसान ज्यादा टेंशन में होता है तो उसके शरी का ब्लड गाढ़ा होने लगता है जिससे शरी में खुन के ठक्के जमने के चांसे रहते हैं उस दौरान फाइट होना लाजमी होता है ऐसे में इस दौरान कई बार फाइट इतने ज्यादा बढ़ जाती है कि गल्फेंड या वाइट खुदकुशी करने की धंकी देने लगती है अगर आप भी ऐसी प्राब्लम्स को फेस कर रहे हैं तो आप इन प्राब्लम्स से छटकारा पाना चाहते हैं तो हम आपको बता दें कि आप चाहें तो IPC धारा 503 और 506 के तहट उन पर केस दर्च कर सकते हैं दोस्तों ये तो आप सभी जानते ही हैंगे कि अलजीरिया की जनसिंख्या का 97.9% हिस्सा पर कि आप ये जानते हैं कि अलजीरिया में महिलाएं एक आर्थिका और राजनितिक ताखत के रूप में उभर रही हैं जो अलब दुनिया के बागे हिस्सों में अंसुनी हैं अलजीरिया के वकीलों में 70% और उसके नया धीशों में 60% महिलाएं हैं यहाँ पर महिलाओं का दबदबा है यहाँ घरेलू आए में पुर्शों के तुलनाओं में महिलाओं का युगदा आन तेजी से बढ़ रहा है यहाँ के विश्ववे द्याले में 60% स्टुडेंट्स महिलाएं हैं इसके अलावा भी कई बड़े बड़े पर्दों पर भी महिलाओं का ही कबजा है दोस्तों आप में से शायद ही कोई ऐसा हो जो कभी लिफ्ट में नहीं चड़ा हो और प्रतेक इंडिवीजुल केबल लिफ्ट का पूरा वजन और साथ में 25% तक अधिक वजन उठा सकती हैं इसलिए दोस्तों लिफ्ट में चड़ना आपके लिए पूरी तरह से सुलक्षित है दोस्तों राजी अवार्ड के बारे में तो आपको पता ही होगा या वार्ड किसी वे एक्टर को उनकी खराब भूमिका के लिए दिया जाता है 2004 में हॉलिवूड की एक्टर से हैली बैरी को कैट वोमिन में अपने भूमिका के लिए राजी अवार्ड दिया गया लेकिन जानकर आपको हैराणी होगी कि जिस फिल्म में खराब काम करने के लिए उन्हें राजी अवार्ड मिला उसी फिल्म में शांदार काम करने के लिए उन्हें आसकर अवार्ड मिला और दिल्चस्ट बात यह है कि जब हैल बैरी को राजी आवार्ड के लिए चुना गया तो तब वो अपने हाथ में आउसकर आवार्ड लेकर ये आवार्ड लेने गई इसी बीच टेस्ला के एक पूरो भारते करण जारी ने आउटो रिक्षों को भी इलेक्रिक आउटो रिक्षों में बदलना शिरू कर दिया है रानी स्वीट हिबास नाम के इस शक्स ने 21 रेनुविबल एनर्जी सिलूशन्स नाम से एक स्टार्ट अप की शिरुवात की है